नमस्कार दोस्तों, एनवायरनमेंट साइंस के सबसे बेहतरीन और लार्जेस्ट प्लेटफॉर्म envirocademy पे मैं सत्येंद्र चौधरी आप सभी का एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे यूनिट फर्स्ट यानी कि फंडामेंटल्स ऑफ environmental science के सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में। आप लोगों ने syllabus में एक टॉपिक देखा होगा, इस structure of atmosphere, lithosphere and hydrosphere. इस टॉपिक पे एक क्वेश्चन आपको हर एक पेपर में मिलता है, एक क्वेश्चन जरूर आना है इस पे। और इसमें भी सबसे इम्पोर्टेंट है structure of atmosphere. Structure of atmosphere पे क्वेश्चन आने की संभावना जो है वो पचानवे परसेंट से भी ज़्यादा है। एक क्वेश्चन घुमा फिरा के आपको ज़रूर मिलता है। तो आप लोगों से मेरा सजेशन है, अपना नोटबुक लेके बैठिए और जो भी पॉइंट्स मैं यहाँ पे हाईलाइट करूँ, आपको बताऊँ, उनको आपने नोट डाउन कर लेना है। ठीक है, बहुत हेल्प मिलेगी आपको, ना केवल UGC NET environment science के एग्ज़ाम में, बल्कि जितने भी कंपटीशन होते हैं एनवायरनमेंट साइंस से रिलेटेड, उन सभी में इन्हीं पॉइंट्स के आसपास आपको क्वेश्चन मिलते रहे हैं, मिलते रहेंगे। आप लोगों ने डायग्राम देखा होगा, बहुत सारे सोर्सेज से जब भी आप पढ़ते हैं अलग-अलग सोर्स में जो है लगभग इसी प्रकार का एक डायग्राम आप देखते हैं। ये है स्ट्रक्चर ऑफ एटमॉस्फेयर। जब भी हम स्ट्रक्चर ऑफ एटमॉस्फेयर की बात करते हैं तो एक पॉइंट हमारे माइंड में आना चाहिए कि हमारा जो एटमॉस्फेयर है ये डिफरेंट डिफरेंट लेयर से मिलके बना है। हर लेयर की अपनी एक खासियत है, विशेषता है, जो इसे एक लेयर को यानी कि दूसरी लेयर से अलग करता है। तो अगर हम इसको समझने की कोशिश करें और स्टार्ट करें सबसे लोअर पार्ट ऑफ एटमॉस्फेयर की, जो धरती के सबसे ज़्यादा नज़दीक है, वो है ट्रोपोस्फियर। ट्रोपोस्फियर जो है वो सबसे लोअर पार्ट है एटमॉस्फेयर का। इसी जगह पे, इसी एरिया में हम रहते हैं। यहाँ पे सबसे खास बात यह है कि हाइट के साथ में टेम्परेचर जो है वो डिक्रीज होता है। हाइट के साथ में टेम्परेचर जो है वो डिक्रीज होता है। और ये डिक्रीज होने का जो प्रोसेस है ये एक पॉइंट पे आके रुक जाता है, जिसको ट्रोपोपॉज कहते हैं।
ट्रोपोपॉज पे जैसे ही आप पहुंचेंगे वैसे ही टेम्परेचर जो है वो डिक्रीज होना बंद हो जाएगा। ट्रोपोपॉज बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसकी सबसे बड़ी जो खासियत है वो ये है कि ये एक ढक्कन का काम करता है। किसका? एक लिड का काम करता है, एक ढक्कन का काम करता है। अगर ये ना हो तो हमारी धरती पे पानी ना हो। ठीक है बच्चों, इसके बाद में दूसरा जो आपका लेयर है ये आपका क्या है? स्ट्रेटोस्फीयर। इसकी पहली खासियत क्या है? इसकी पहली खासियत ये है कि यहाँ पे टेम्परेचर जो है वो हाइट के साथ साथ इंक्रीज होता है। तो ट्रोपोस्फीयर में हाइट के साथ में डिक्रीज हो रहा था, स्ट्रेटोस्फीयर में हाइट के साथ में इंक्रीज हो रहा है टेम्परेचर। और इसी लेयर में ओजोन पाई जाती है। यहाँ पे ओजोन मिलती है जिसको धरती का सुरक्षा कवच कहा जाता है। ठीक है, धरती का सुरक्षा कवच कहा जाता है ओजोन को। ये हमें यूवी रेडिएशन से बचाती है। अगर जो ये लेयर है ओजोन की ना हो तो यहाँ पे हमारे धरती पे जो रेडिएशन आएगी सन की, उसमें यूवी का अमाउंट बहुत ज़्यादा होगा और धरती पे जीवन संभव नहीं होगा। ठीक है, तो आप में से क्या कोई बता सकता है कि ओजोन केवल स्ट्रेटोस्फीयर में ही क्यों पाई जाती है? ठीक है, ये क्वेश्चन नोट कर लो, कमेंट बॉक्स में लिख के मुझे बताना कि भैया ओजोन जो है वो स्ट्रेटोस्फीयर में ही क्यों पाई जाती है। एंड एक और क्वेश्चन लिख लो साथ साथ में कि ट्रोपोपॉज को ढक्कन क्यों कहते हैं, लिड क्यों कहते हैं। ठीक है, दो क्वेश्चन हो गए। ठीक है, इसके बाद में जो आ, लेयर है उसको मीजोस्फीयर कहते हैं। मीजोस्फीयर एंड स्ट्रेटोस्फीयर एक दूसरे से स्ट्रेटोपॉज के द्वारा विभाजित की जाती है, सेपरेट की जाती है।
एंड जो आपका मीजोस्फीयर है इसकी खासियत ये है कि यहाँ पे टेम्परेचर फिर से घटना शुरू हो जाता है। जैसे जैसे आप हाइट की तरफ जाएंगे टेम्परेचर जो है फिर से डिक्रीज होना शुरू हो जाएगा। और यहाँ पे धरती का सबसे कूलेस्ट टेम्परेचर है, सबसे ठंडा जो तापमान है वो आपको मीजोस्फीयर में मिलेगा। इसके बाद में जो है आपका जो लेयर है उसको थर्मोस्फीयर कहते हैं। इसमें टेम्परेचर फिर से इंक्रीज होना शुरू हो जाता है हाइट के साथ में, और थर्मोस्फीयर और मीजोस्फीयर एक दूसरे से मीजोपोज के द्वारा विभाजित किए जाते हैं, सेपरेट किए जाते हैं। थर्मोस्फीयर, थर्मोस्फीयर में जो टेम्परेचर है वो सबसे ज़्यादा होता है। यहाँ पे टेम्परेचर जो है सबसे ज़्यादा पाया जाता है। ठीक है, ये जो पॉइंट्स मैंने यहाँ पे बताए इन पे आपको क्वेश्चन मिलने की संभावना जो है सबसे ज़्यादा रहती है। अब थोड़ा और विस्तार से इसको हम देखें तो हमने देखा कि हमारे पास में चार लेयर हैं एटमॉस्फेयर की, जिनको हमने कहा troposphere, stratosphere, mesosphere and thermosphere. सबसे नीचे की लेयर जिसमें हम रहते हैं उसको ट्रोपोस्फियर कहा गया, और यहाँ पे जो हमारा पूरा एटमॉस्फेयर का मास है उसका 80% जो है वो मिलता है। ठीक है, 80% जो है वो आपका कहाँ मिलता है? वो मिलता है ट्रोपोस्फियर में। और ट्रोपोस्फियर की जो हाइट है वो वेरी करती है। इक्वेटर पे ये लगभग 18 किलोमीटर होती है, पोल्स पे ये 5 से 6 किलोमीटर की होती है। अगर आप मिड लैटिट्यूड की बात करो तो यहाँ पे 10 से 12 किलोमीटर जो है इसकी हाइट होती है। और आप देख रहे हैं कि यहाँ पे क्या है, पूरे एटमॉस्फेयर का 80% जो है मास है। ये तो हम पढ़ ही चुके हैं, अभी मैं बता चुका हूँ आपको कि ट्रोपोस्फियर में हाइट के साथ में टेम्परेचर डिक्रीज होता है, इसको इन्वायरमेंटल लैप्स रेट कहते हैं या नॉर्मल लैप्स, लैप्स रेट कहते हैं। और ये होता है आपका कितना, minus six point five degree Celsius पर किलोमीटर।
अब इसके ऊपर का जो लेयर है यानी कि स्ट्रेटोस्फीयर, ट्रोपोस्फीयर और स्ट्रेटोस्फीयर जो हैं ये दोनों मिलके धरती का जो एटमॉस्फेयर है उसका 99.9% जो है मास कंटेन करते हैं। तो यहाँ पे एक पॉइंट तो ये क्लियर हुआ कि ट्रोपोस्फीयर में यानी कि लगभग 10 किलोमीटर की हाइट तक 80% है, ठीक है। एंड उसके बाद में अगर आप फिर से थोड़ा सा इसको और विभाजित करो तो 20 किलोमीटर तक 90% है, 30 किलोमीटर तक 97% है और 50 किलोमीटर तक जो है वो आपका 99.9% मास ऑफ एटमॉस्फेयर आपको मिल जाएगा। जो आपका स्ट्रेटोस्फीयर है ये 50 किलोमीटर तक एक्सटेंड करता है और इसमें मैंने अभी आपको बताया कि सबसे खास बात ये है कि इसमें ओजोन मिलता है और ओजोन यूवी रेडिएशन को क्या करता है, एब्जॉर्ब कर लेता है। एक और क्वेश्चन लिखिए, जो आपका ओजोन है वो कौन सी यूवी रेडिएशन को एब्जॉर्ब करता है, ठीक है। अब यहाँ पे हमने बताया कि भैया क्या होता है, टेम्परेचर जो है हाइट के साथ में इंक्रीज होता है। तो यहाँ पे क्या है, इन्वर्जन है, स्ट्रॉन्ग कंडीशन है, ठीक है ना, स्टेबल कंडीशन है, है ना, स्ट्रॉन्गली स्टेबल होता है आपका स्ट्रेटोस्फीयर। यही वजह है कि अगर एक बार पोलूटेंट जो है वो धरती से उठ के स्ट्रेटोस्फीयर में पहुंच जाएगा तो हज़ारों साल तक घूमता रहेगा, डिस्पर्जन वहाँ पे होगा नहीं क्योंकि स्ट्रॉन्गली स्टेबल होता है आपका स्ट्रेटोस्फीयर। ठीक है बच्चों, इसके बाद की जो लेयर है मीजोस्फीयर, यहाँ पे जो है टेम्परेचर फिर से हाइट के साथ में क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है और धरती का सबसे कूलेस्ट पॉइंट यहाँ पे है minus eighty five degree Celsius temperature मिलता है आपका मीजोस्फीयर में। थर्मोस्फीयर जो है यहाँ पे बहुत हाई टेम्परेचर होता है, हाइट के साथ में टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है और यहाँ पे भी ओजोन जो है वो एब्जॉर्ब हो रहा है, यहाँ पे भी ओजोन नहीं यूवी है ना, यूवी रेडिएशन जो है वो क्या हो रहा है, एब्जॉर्ब हो रहा है।
यहाँ पे भी जो है यूवी रेडिएशन जो है वो एब्जॉर्ब हो रहा है। ना केवल ओजोन जो आपका स्ट्रेटोस्फीयर में था, बल्कि थर्मोस्फीयर भी क्या कर रहा है, यूवी को एब्जॉर्ब कर रहा है। तो वहाँ पे तो ओजोन था, स्ट्रेटोस्फीयर में तो ओजोन था, बट जो आपका थर्मोस्फीयर है, थर्मोस्फीयर में कैसे आपका जो ये आप यूवी है ये एब्जॉर्ब हो रहा है? थर्मोस्फीयर में मॉलिक्यूलर एटॉमिक नाइट्रोजन और ऑक्सीजन जो है वो होते हैं, ठीक है। एटॉमिक ऑक्सीजन और नाइट्रोजन ये जो है यूवी को एब्जॉर्ब करते हैं। तो एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन ये आ जाता है कि जो यूवी है वो सबसे पहले कहाँ एब्जॉर्ब होती है, है ना। यूवी जो है सबसे पहले कहाँ एब्जॉर्ब होती है, कौन सा ऐसा अपर मोस्ट पार्ट है हमारे एटमॉस्फेयर का जो यूवी रेडिएशन को एब्जॉर्ब कर रहा है, तो वो है आपका थर्मोस्फीयर। थर्मोस्फीयर में सबसे पहले जो है यूवी रेडिएशन एब्जॉर्ब होती है, बट डेफिनेटली सबसे ज़्यादा एब्जॉर्प्शन कहाँ हो रहा है यूवी रेडिएशन का, वो आपका स्ट्रेटोस्फीयर है, क्योंकि स्ट्रेटोस्फीयर में ओजोन है। तो मैक्सिमम पार्ट की अगर आप बात करोगे कि भाई यूवी का मैक्सिमम पार्ट जो है वो कहाँ एब्जॉर्ब हो रहा है, तो वो स्ट्रेटोस्फीयर ही है। बट सबसे पहले कहाँ एब्जॉर्ब हो रहा है, अपर मोस्ट पार्ट कौन सा है, तो वो आपका थर्मोस्फीयर है। ठीक है बच्चों, तो ये सारे पॉइंट्स जो हैं बहुत महत्वपूर्ण हैं आपके लिए। जो क्वेश्चंस मैंने आपको किए हैं उनको कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर अपना आंसर बताना, ठीक है। एक और क्वेश्चन जो है लिख लीजिए, ये भी बताना है कि जो हमने ये कहा है कि जो एटमॉस्फेयर है उसका मैक्सिमम पोर्शन ट्रोपोस्फेयर में है, इसकी क्या वजह है, ऐसा क्यों होता है कि मैक्सिमम जो मास है अर्थ का वो जो है सबसे लोअर पार्ट यानी कि ट्रोपोस्फियर में मिलता है। ठीक है बच्चों, तो ये चार पांच क्वेश्चन हैं, इनके आंसर जो है ज़रूर ईमानदारी से आप जो है अपना कमेंट बॉक्स में अपने आंसर देना। तो बच्चे सीखते रहिए, मुस्कुराते रहिए, हमारी बेस्ट विशेज़ आपके साथ में हैं। आप लोगों के मैसेज हम ज़रूर पढ़ते हैं, ठीक है। जो भी आप हमें मैसेज करते हो, जो भी टॉपिक आप बोलते हो कि आ, हमें जो है पढ़ा दीजिए सर, उस पर पूरी पूरी कोशिश रहती है हमारी। काफ़ी दिन से बच्चों का ये था कि एक बार स्ट्रक्चर ऑफ एटमॉस्फेयर पे एक वीडियो बनाएं, ठीक है बच्चा। आपके दिमाग में भी कोई ऐसा टॉपिक है तो आप हमें मैसेज कर सकते हैं, हम पूरी पूरी कोशिश करेंगे उस पर ज़रूर लेक्चर बनाएंगे। जियो बच्चों, टेक केयर।